हेलो दोस्तों तो सबके घर में एक समस्या हर समय बनी रहती है कि आज खाने में क्या बनाएँ। तो दोस्तों, आज मैं आपकी समस्या का सॉल्यूशन लेकर आई हूँ। वीडियो शुरू करने से पहले आपका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल besttalent में। मैं फिर से आपके सामने हाजिर एक नई वीडियो लेकर आई हूँ। आपको मेरी वीडियो पसंद आएगी तो वीडियो को पूरा देखना ना भूले, वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। वैसे तो आपने टमाटर की बहुत सारी चटनियाँ खाई होगी, लेकिन मैं आपके लिए लेकर आई हूँ एक डिफरेंट रेसिपी। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। तो मैंने ये पाँच अच्छे से पके हुए टमाटर ले लिए हैं और ये थोड़ी सी ली है मैंने लहसुन की कलियाँ। टमाटर को मैंने लंबा लंबा काट लिया है और लहसुन की कलियाँ, कलियों के छिलके को अच्छी तरह से रिमूव कर लेंगे और एक कढ़ाई में थोड़ा सा तेल लेंगे। तेल को अच्छी तरह से गर्म करेंगे। इसमें हम सरसों तेल का यूज़ करेंगे क्योंकि इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है। फिर हम एक एक करके टमाटर के पीस को इसमें डालते जाएँगे और इन्हें अच्छे से फ्राई करेंगे। ये अच्छी तरह से उबल जाएँगे। जब ये उबल जाएँगे तो इनका थोड़ा सा कलर चेंज हो जाएगा। इसी में हम डाल देंगे थोड़ी सी लहसुन की कलियाँ ताकि वे भी अच्छे से उबल जाए। देखिए दोस्तों, जैसे वीडियो में मैंने डाला है, अब इसे थोड़ी देर के लिए हम ढककर रख देंगे ताकि ये अच्छी तरह से उबल सके। तो देखिए दोस्तों, टमाटर और लहसुन की कलियाँ अच्छी तरह से उबल चुकी है। अब हम इन्हें अच्छी तरह से मैश करेंगे। आप चाहे तो मिक्सी में भी इसे बारीक कर सकते हैं। अब इसमें डालेंगे हम कटे हुए प्याज। प्याज को अच्छी तरह से मिक्स करके भून लेंगे। अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा पुदीना पाउडर, क्योंकि इससे भी टेस्ट अच्छा आता है और चटनी का स्वाद दुगना हो जाता है। और इसमें डालेंगे थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर। आप इसमें कश्मीरी मिर्च का भी प्रयोग कर सकते हैं क्योंकि इससे कलर बहुत अच्छा आता है। और इसमें स्वाद अनुसार डालेंगे नमक। नमक आप अपने स्वाद अनुसार कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। आप इसे अच्छी तरह से मिक्स करके थोड़ी देर लो फ्लेम पर भून लेंगे। देखिए दोस्तों, हमारी टमाटर की चटनी बनकर तैयार है। आप इसे घर पर ज़रूर ट्राई करें। जब आपके घर में कुछ भी बनाने को न हो तो आप यह चटनी ज़रूर बनाएँ और मेहमानों को भी ज़रूर दें, तो मेहमान आपके फ़ैन हो जाएँगे। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।